Hi friends and welcome back to Masala Chai a podcast. So friends, आज हम जो बात करने जा रहे हैं, मुझे तो ऐसे लगता है बहुत हार्ट ब्रेकिंग न्यूज़ है। कल का देख के बहुत ही मन ख़राब सा हो रहा है। बाकी आप सबके अपने व्यू पॉइंट्स हो सकते हैं and everybody's view point is most welcome. So friends, हम बात कर रहे हैं कल के आए कोर्ट के वर्डिक्ट की। सीबीआई के स्पेशल कोर्ट ने suraj pancholi को jia khan murder case या सुसाइड केस जो भी कहो अब तो, उससे बाइज्जत बरी कर दिया है, ये कहते हुए कि एविडेंसेस के अभाव थे। अब दोस्तों जाहिर सी बात है, सूरज ने भी इंस्टा पे डाल दिया thank you so much everybody, सब बहुत खुश हैं। ये जो भी अमीर अमीर इनके दोस्त यार भाई बहन फिल्म फ्रेटर्निटी के स्पेशली मैं कहना चाहूँगी, सब में एक बहुत ही खुशी वाला माहौल है, क्योंकि भाई बड़े नाम थे उनके पेरेंट्स के या जो भी है, जो भी कह लिया जाए। दोस्तों मैं जानती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट या अदालत जो है बेसिकली हमारे देश की, भले किसी भी लेवल की हो, उसका जो भी फैसला है उसका सम्मान रखना चाहिए। हालांकि हमें ये वाला राइट है कि हम आगे उस पर क्वेश्चन उठा सकते हैं और ऊपरी अदालत पर, बट स्टिल उस पर हम जैसा आम इंसान जिसको इतनी बातें नहीं पता है वो इतना क्वेश्चनिंग नहीं कर पाता है। पर फ्रेंड्स, कुछ चीज़ें आपको नहीं लगता है कि काफ़ी साफ़ होती हैं। एक लड़की जिसने सुसाइड किया या कहा जाता है, अरे उस बात पे तो बाद में ही आएंगे, कहा जाता है उसने सुसाइड किया, उसका छः पन्नों का नोट, क्या वो काफ़ी नहीं था? अगर कोई बता रहा है कि उसके साथ कैसा वायलेंस हुआ है, कैसा अब्यूज़ किया गया है उसे, क्या वो काफ़ी नहीं था? jia khan की मदर राबिया खान को देखकर कई बार आंखें नम हो जाती हैं। एक ऐसी स्ट्रॉन्ग लेडी जो बहुत ही पावरफुल लोगों के अगेंस्ट अकेली लड़ रही है, झगड़ रही है, उसकी एक छोटी सी बात, वो जो हमेशा कहती आई है कि अगर ये सुसाइड था तो उसके फेस पर इतने मार्क्स क्यों थे, ऐसा क्यों लग रहा था कि उसे अब्यूज़ किया गया है। दोस्तों यहाँ मैं बात कर रही हूँ फिजिकल अब्यूज़ करने की। उनके सवालों का जवाब शायद किसी के पास नहीं है। आप कभी उनकी इंटरव्यूज़ देखिएगा। अभी हाल ही में मैं देख रही थी तो she was telling the media कि अदालत में सब लोग हैरान हो गए, जो मैंने काम किया, जो मैंने प्रूफ ला के दिए, उस टाइम उन्होंने सबने बोला अरे इसने अकेले ये सब कैसे कर लिया, तो फिर कहाँ गया वो सब एविडेंस, कहाँ गए जिसको देखकर सभी लोग भौचक्के रह गए, सब हैरान हो गए। अगर at the end of the day आपको सबूतों का अभाव लग रहा है तो आप क्या चाहते हो कि जो मर गया है क्या वो वापस आके बताए कि मेरे साथ क्या हुआ था? अगर आपको उसके लिखे हुए लेटर की कोई वैल्यू नहीं है, उसकी माँ के लाए गए सबूतों की वैल्यू नहीं है, छोटे-छोटे चीज़ों के जो कि बहुत ही अहम है उनके आपके पास जवाब नहीं है, तो फिर ये suraj pancholi निर्दोष कैसे? एक बार फिर से मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं ये नहीं कह रही हूँ कि पक्की बात है Suraj Pancholi is in fault, but एक बात है, दिल कहता है कि न्याय नहीं हुआ है, justice is not being served.
दस साल बाद ये फैसला आया है, उसकी माँ की ज़िंदगी चली गई इस फैसले के पीछे और ये फैसला आया है दोस्तों। गाइस, बॉयफ्रेंड था ना, क्यों नहीं आया था जब उसके सुसाइड की बात पता चली? इतने लोग दिखे तो वो जनाब क्यों नहीं आए? किसी ने ये चीज़ पे क्वेश्चन नहीं उठाया, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन उठाते जो लोग हैं जिनकी सुनी जाती है वो तो सब यार दोस्त बैठे हैं। समझ नहीं आती है क्या सही है क्या गलत, पर जो दिल कहता है वो मैंने आपके साथ शेयर किया। Thank you.